अगर आप भी ये पता करना चाहते हैं कि जितना भी Mb आपको हर रोज मिलता है तो कौन से ऐप में आपका कितना Mb इस्तेमाल होता है पूरे दिन भर में, कौन सा ऐप आपका कितना Mb खा लेता है पूरे 24 घंटे में, और अगर आप अपना हॉटस्पॉट किसी को देते हैं या फिर कोई बोलता है भाई अपना हॉटस्पॉट खोलो ना, मुझे थोड़ा सा Mb लेना है, तो वो कितना यूज करता है, अगर आप ये पता करना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में मैं एक ऐसा ऐप के बारे में बताने जा रहा हूं जिसको आप अपने मोबाइल में डाउनलोड करके इस्तेमाल करेंगे तो आपको आसानी से पता चल जाएगा। तो वीडियो को शुरू करते हैं और आप लोग को उस ऐप के बारे में बताते हैं। तो उस ऐप का नाम है माई डाटा मैनेजर। तो चलिए स्क्रीन में ले आके दिखाते हैं कि इसको किस तरीके से प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है और किस तरीके से इसको अपने मोबाइल में इस्तेमाल करना है।
तो सबसे पहले मैं डेमो दिखा देता हूँ आप लोग को। तो मेरे मोबाइल में अभी my data manager app download किया हुआ है, तो ऊपर नोटिफिकेशन दिख रहा है, इस एरो पे क्लिक मारता हूँ तो देख सकते हैं यहाँ पे 2.84 GB मेरा आज यूज हुआ है। तो मेरे मोबाइल में अभी एयरटेल का सिम लगा हुआ है और जो सिम में रिचार्ज है उसके हिसाब से तीन जीबी करके पर डे मुझे Mb मिलता है। उसके बाद एक्स्ट्रा एडिशनल डाटा भी डला हुआ है। तो अभी फिलहाल मैं रिसेंटली ऐप इंस्टाग्राम चला हूँ, उससे पहले फेसबुक चलाया था, इससे पहले मोज ऐप चलाया था। और यहाँ ऊपर नोटिफिकेशन दिखता है कि वाईफाई से कितना Mb यूज हुआ है, रोमिंग में कितना यूज हुआ है। तो मैं यहाँ सारे ऐप्स में क्लिक मारता हूँ तो देख सकते हैं अभी 9 बजे का दिखा रहा है एक घंटे का। तो अभी मैं डे पे क्लिक मार लेता हूँ। तो आज जितना भी Mb यूज हुआ ना 2.84 GB, तो देख सकते हैं फेसबुक में सबसे ज़्यादा Mb यूज हुआ है, उसके बाद क्रोम ब्राउजर में, उसके बाद इंस्टाग्राम में, उसके बाद यूट्यूब में, लाइन बाय लाइन सारा चीज़ दिखता है। और उसके बाद यहाँ पे एक बना हुआ है तो इस पर क्लिक मारेंगे तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करने का आता है कि आप पूरे महीने का, पूरे हफ्ते का, या फिर पूरे दिन का, या फिर पिछले एक घंटे का। तो जो भी आप सिलेक्ट करना चाहते हैं, जिसका भी देखना चाहते हैं, उसके हिसाब से यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हैं। तो मैं पूरे दिन वाला सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे आपको 24 घंटे का पता चल जाएगा, क्योंकि रात में 12 बजे के बाद नया दिन शुरू होता है और नया Mb मिलता है, तो उसी के हिसाब से मैं दिखा रहा हूँ। अब प्ले स्टोर में लाके दिखाता हूँ कि इस ऐप को डाउनलोड करने के बाद अपने मोबाइल में यूज़ कैसे करना है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर में आ जाना है। प्ले स्टोर में यहाँ पे सर्च करना है माई डाटा मैनेजर। उसके बाद यहाँ पे ऐप आ जाएगा। सर्च करने के बाद तो यहाँ से इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। जब इंस्टॉल हो जाएगा उसके बाद इस ऐप को ओपन करना है। ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का दिखता है। तो यहाँ पे प्रोसेसिंग में 2-3 सेकंड लगेगा। उसका नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। उसका यहाँ पे पहले नंबर पे yes share my data and continue पे क्लिक मारना है। उसके बाद यहाँ से अलो ऑल कर देना है। जैसे अलो ऑल करेंगे तो उसके बाद कुछ इस तरह का दिखेगा। तो यहाँ से नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट, उसके बाद अनेबल नोटिफिकेशन पे क्लिक मार देना है। उसके बाद यहाँ से अलो कर देना है। उसके बाद यहाँ पे गो टू सेटिंग वाले आइकन पे क्लिक मारना है और यहाँ से माई डाटा मैनेजर वाले ऐप का परमिशन अलो कर देना है। मतलब अभी डिनाइड होगा, यहाँ से अलो कर देना है। देख सकते हैं यहाँ पे ऐप दिखा रहा है, यहाँ से सेटिंग को ऑन कर देना है।
उसके बाद कुछ समय लगेगा, उसके बाद यहाँ पे चक्का घूमेगा, प्रोसेसिंग होगा, उसके बाद यहाँ से आपको कंटिन्यू कर देना है। उसके बाद आपका ऐप काम करने लगेगा, आपका हर एक चीज़ यहाँ पे ऊपर में दिखेगा। तो जिस दिन आप सेटअप कर रहे हैं, जिस दिन ये ऐप आपने स्टार्ट किया, उस दिन उतना अच्छे से आपको पता नहीं चलेगा कि मतलब कितना Mb बचा है और कितना Mb use हुआ है। बाकी यूज़ पता चलेगा क्योंकि आप जब यूज़ कर रहे हैं उससे पहले भी आपने जितना Mb use किया उसका डाटा आपके पास नहीं रहेगा। जब आपने ऐप को डाउनलोड किया, सेटअप किया, उसके बाद जितना Mb use होगा, जिस ऐप में यूज़ होगा, वो आपको पता चलेगा। और आपको पूरा करंट कब पता चलेगा? जब रात में 12 बजे का 12 बजे के बाद अगले दिन, मतलब आज आपने ऐप डाउनलोड किया, आज सेटअप किया, अब कल से जितना भी Mb use होगा वो सब आपको पता चल जाएगा कि आपको डेढ़ जी बी मिला है तो डेढ़ जी बी में कितना यूज़ हुआ है, कितना बचा हुआ है, या फिर दो जी बी मिलता है, या फिर ढाई जी बी, या फिर तीन जी बी, जितना भी मिलता है आपका जिस तरह का नेट का रिचार्ज किया हुआ उसके हिसाब से।
तो वीडियो देख करके I hope कि आपको हर एक चीज समझ में आ गया होगा। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तो फिर मिलता है कोई न्यू अपडेट में, तब तक के लिए बाय बाय।